दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम ये सीखने वाले हैं कि हम किस प्रकार से Capacitor को एक Multimeter के द्वारा Check करेंगे। देखिए, जब भी हमें कभी Capacitor को Check करना होता है तो हम क्या करते हैं कि जो हमारा Capacitor है, इस Capacitor को ले जाके जो हमारा पावर सप्लाई होता है, इस पावर सप्लाई के साथ हम इस Capacitor को कनेक्ट करके इस Capacitor को चार्ज कर देते हैं। और चार्ज करने के बाद हमारा जो Capacitor होता है, इनको आपस में इस प्रकार से शॉर्ट करके Check करते हैं कि स्पार्किंग कितना जनरेट हो रहा है। यदि स्पार्किंग ज़्यादा होता है तो हम ये समझते हैं कि हमारा Capacitor सही है, और यदि स्पार्किंग यहाँ पे कम होगा तो हम ये समझते हैं कि Capacitor हमारा ख़राब हो चुका है। लेकिन दोस्तों, ऐसे करने से हमें एक्चुअल में पता नहीं चल पाता कि वाकई में Capacitor हमारा ख़राब हुआ कि नहीं हुआ। छोटे मोटे Capacitor में तो आप पता कर लोगे, क्योंकि जो हमारा Capacitor है इसमें स्पार्किंग थोड़ा सा ही होता है। यदि ये Capacitor ख़राब हो गया तो स्पार्किंग पूरा ही कम हो जाएगा। लेकिन यदि आपके पास में कुछ इस टाइप का बड़ा Capacitor है, जैसे कि ये वाला Capacitor जो है मेरे पास में, ये 36 माइक्रोफैराड का है। अब इस Capacitor को यदि मैं चार्ज करता हूँ, इसको चार्ज कर देता हूँ। चार्ज करने के बाद यदि आप इसको स्पार्क करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे स्पार्किंग बहुत ज़्यादा हुआ। अब यदि इस Capacitor का कैपेसिटेंस वैल्यू कम हो गया, जैसे कि इस Capacitor का वैल्यू है 36 माइक्रोफैराड, अब यदि Capacitor हमारा वीक हो गया और इसका वैल्यू पहुंच गया 30 माइक्रोफैराड, तो उस कंडीशन में भी यदि आप इसको चार्ज करोगे और चार्ज करने के बाद इसको आपस में शॉर्ट करके Check करोगे, तब भी स्पार्किंग आपको सेम टू सेम लगभग लगभग दिखेगा, थोड़ा सा कम होता है जिसको आप अच्छे तरीके से समझ नहीं पाओगे। यानी कि Capacitor के वीक होने के बाद भी आप इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे। तो इस कंडीशन में हमें Multimeter का ही इस्तेमाल करना पड़ता है। अब ये जो Multimeter है इसके द्वारा हम किस प्रकार से Capacitor को Check करेंगे समझ लेते हैं। देखिए, यदि आपको Capacitor को Multimeter के द्वारा Check करना है तो आपके पास में जो Multimeter होता है इस टाइप का, इस टाइप के Multimeter में Capacitor को Check करने का ऑप्शन नहीं आता। यदि आप इलेक्ट्रीशियन हो तो आप ऐसा Multimeter का इस्तेमाल करिएगा जिसमें आपको Capacitor Check करने का ऑप्शन मिल जाए। जैसे कि ये जो मेरे पास में Multimeter है इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे एक Capacitor को Check करने का ऑप्शन दिया गया है। मैंने इस पोजीशन पे Multimeter को सेलेक्ट कर लिया हूँ। ओके, अभी आप देख सकते हो यहाँ पे टोटल चार सिंबल बनाया गया है, रेसिस्टेंस का, कंटिन्यूटी, डायोड और Capacitor. यानी कि इस पोजीशन पे आप चार चीज़ों को मेजर कर सकते हो। अब इस Multimeter के डिस्प्ले पे आप देखोगे यहाँ पे मेगा ओम लिखा हुआ है, यानी कि अभी हम रेसिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं। इसके बाद यदि आप फंक्शन बटन को प्रेस करोगे तो यहाँ पे डायोड का सिंबल आ गया, यानी कि अब हम इस Multimeter के द्वारा डायोड को Check कर सकते हैं। दोबारा से इसको प्रेस करते हैं तो आप देखोगे यहाँ पे नैनो फैराड लिखा हुआ आ गया, आपको शायद दिख रहा होगा।
ओके, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे लिखा हुआ है नैनो फेरड, यानी कि अब हम इस Multimeter के द्वारा Capacitor को Check कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे 2.5 माइक्रोफैराड वाला जो Capacitor है, आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा गया है 2.50 माइक्रोफैराड प्लस माइनस 5%, यानी कि हमारा Capacitor 2.5 माइक्रोफैराड का है। थोड़ा बहुत इसका वैल्यू अप एंड डाउन हो सकता है 5%, ठीक है। अब ये जो Capacitor है इसको Check करने के लिए हमें क्या करना होता है कि जो हमारा Multimeter है, इस Multimeter का जो दोनों प्रोब होगा, इन दोनों प्रोब को ले जाके Capacitor के दोनों वायर के साथ कनेक्ट करना है। ध्यान दीजिएगा कि आप Capacitor के वायर को कुछ इस प्रकार से ना टच करिएगा, दोनों हाथ आपको नहीं लगाना है, केवल एक हाथ को आप लगा सकते हो। दूसरे वायर को ले जाके आपको क्या करना है, कहीं पर रख दीजिए, उसके बाद Multimeter के प्रोब को कनेक्ट कर दीजिए इस प्रकार से, यदि आपको एक्यूरेट वैल्यू चाहिए तो। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा Multimeter वैल्यू शो करने लगा है। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है 2.593, उसके नीचे में माइक्रोफैराड लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देखिएगा पहले नैनो फैराड है, जब हम इसको Check करेंगे तो माइक्रोफैराड में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, आपको यहाँ पे दिख रहा है नैनो फैराड। मैं दोबारा से इसको Check करता हूँ तो हमारा Multimeter थोड़ा सा रुक के वैल्यू को शो करने लगा। आप देख सकते हो हमारा वैल्यू आ रहा है 2.593 माइक्रोफैराड, यानी कि ये जो मेरे पास में 2.5 माइक्रोफैराड का Capacitor ये ओके कंडीशन में है। अब ये जो Capacitor है इस Capacitor को Check करते हैं। ये Capacitor मेरा 2 माइक्रोफैराड का है। आप देख लीजिए यहाँ पर लिखा है 2.00 M F D plus minus five percent, ठीक है। अब इस Capacitor को हम Check करते हैं। इस Capacitor का वैल्यू हमारा 20.1 आ रहा है, लेकिन उसके नीचे में आप देखोगे तो नैनो फैराड लिखा हुआ है। एक बार जूम करता हूँ। ओके, आप यहाँ पे देखिएगा वैल्यू हमारा नैनो फैराड में शो करेगा। हमारा जो Capacitor है ये वाली, ये माइक्रो फैराड का है, लेकिन वैल्यू हमारा नैनो फैराड में शो होगा। आप देख सकते हैं अभी वैल्यू आ रहा है 620.1, नीचे में लिखा हुआ है नैनो फैराड, यानी कि ये जो Capacitor है हमारा पूरा का पूरा वीक हो चुका है, ठीक है। अब इसके बाद हमारे पास में एक और ये वाला जो Capacitor है 10 एम एफ डी वाली, इस Capacitor को Check करते हैं। ये Capacitor मैंने अभी 2 दिन पहले एक मोटर से निकाला था, क्योंकि मेरा जो मोटर था वो रन नहीं हो पा रहा था इस Capacitor को लगाने के बाद। अब इस Capacitor में क्या प्रॉब्लम है Check कर लेते हैं। तो Capacitor के वायर के साथ Multimeter के प्रोब को कनेक्ट कर दिया। आप देख सकते हो हमारा वैल्यू आ रहा है 7.053 माइक्रोफैराड, यानी कि 10 माइक्रोफैराड का जो Capacitor था ये Capacitor हमारा अब बन गया है 7 माइक्रोफैराड का, यानी कि ये Capacitor अब हम 10 माइक्रोफैराड के जैसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप चाहे तो इसको 7 माइक्रोफैराड के जैसे इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अब इसी Capacitor को मैं आपको एक बार स्पार्किंग करके दिखाता हूँ। आप देखोगे यहाँ पे इस Capacitor का जो स्पार्किंग है वो स्पार्किंग भी थोड़ा ठीक-ठाक ही आएगा। आपको स्पार्किंग करके पता नहीं चल पाएगा कि Capacitor हमारा वीक हो चुका है, ठीक है। मैंने इसको चार्ज कर दिया। शायद कैमरे में आपको स्पार्किंग अच्छे तरीके से ना दिखे, फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि आपको अच्छे तरीके से स्पार्किंग दिखा सकूं। ओके, मैं इसको शॉर्ट करता हूं।
सॉरी, ये पूरा डिस्चार्ज हो गया था, दोबारा चार्ज करके तुरंत करता हूँ। आप देख सकते हो स्पार्किंग इसमें हो रहा है और स्पार्किंग थोड़ा ठीक ठाक है, थोड़ा सा कम लग रहा है मेरे को, 10 माइक्रोफैराड के हिसाब से नहीं हो रहा है, लेकिन थोड़ा सा स्पार्किंग हो रहा है। आप यहाँ पे पूरा कंफर्म नहीं बता पाओगे कि आपका Capacitor वीक हो चुका है। यदि आपको पूरा सही तरीके से पता करना है कि कितना वैल्यू इसका कम हुआ है तो Multimeter का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। दोस्तों Capacitor की बात हो रही है तो मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जो हमारा Capacitor होता है, इस टाइप के Capacitor में एक और प्रॉब्लम आती है। प्रॉब्लम ये आता है कि जो हमारा Capacitor है, Capacitor का जो प्लेटें होती है वो आपस में शॉर्ट हो जाता है, यानी कि ये जो दोनों वायर है, ये दोनों वायर ओपन कंडीशन में होना चाहिए। मैं अभी आपको Check करवा देता हूँ। देखिए मेरा जो Multimeter है, इस Multimeter को मैं कंटिन्यूटी पे रख देता हूँ, कंटिन्यूटी पे ला दिया। अब मैं यदि Multimeter के दोनों प्रोब को आपस में टच करूँगा तो बीप का आवाज़ आएगा। अब यदि मैं इन दोनों प्रोब को ले जाके Capacitor के दोनों वायर के साथ कनेक्ट करूँगा तो कोई भी बीप का आवाज़ नहीं आएगा। यदि यहाँ पे बीप का आवाज़ आता है तो इस कंडीशन में आपको कभी भी इस Capacitor को ले जाके पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट नहीं करना है। यदि आप इसको ले जाके पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट कर दिए तो इस कंडीशन में तुरंत ब्लास्ट होगा, क्योंकि हमारा जो Capacitor है वो आपस में शॉर्ट हो गया और शॉर्ट होने के बाद ये जो दोनों वायर है वो सिंगल वायर बन जाएगा, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई डायरेक्टली यहाँ तक फ्लो होगा। तो जब भी आपको कभी किसी Capacitor को पावर सप्लाई के साथ Check करना हो तो आप एक चीज़ कर सकते हो कि जो हमारा Capacitor, इस Capacitor का सबसे पहले तो आप कंटिन्यूटी Check कर लीजिए। यदि आपका कंटिन्यूटी ओके है, यानी कि कोई भी बीप का साउंड नहीं आ रहा है, उसके बाद ही आप इसको सॉकेट के साथ कनेक्ट करके आप इसको शॉर्ट करके Check कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, I hope कि दोस्तों आपको इस Video के माध्यम से कुछ नया सीखने को मिला होगा। इस Video को देखने के लिए धन्यवाद।